Ncert कक्षा 8वीं बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए गणित का जो पेपर है साथियों वो यहाँ पे इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सॉल्यूशन के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों पूरा पेपर आपको अच्छे से समझ लेना है ताकि आपको सभी प्रश्नों को समझ में आ जाने के बाद एग्जाम में आप उसको अच्छे से कर पाएंगे। इसलिए आपको एक एक टॉपिक है वो अच्छे से समझना होगा, क्योंकि एग्ज़ाम में क्या होता है कि आपका जो कई बार डिजिट है वो चेंज कर दिए जाते हैं, इसलिए आपको अच्छे से समझना है। तो चलिए अपन यहाँ से स्टार्ट करेंगे पेपर। पेपर स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और इस पेपर की पीडीएफ फाइल अगर आपको देखनी है तो हमारा जो ऐप है वहाँ पे आप सभी पेपरों की पीडीएफ फाइलें आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ आपको वहाँ पे टेस्ट भी मिल जाएंगे, जो टेस्ट दे के भी आप प्रश्नों की तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए अपन यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है यहाँ पे दो बटा सात गुणा जीरो का मान क्या होगा। तो यहाँ पे ये लिखा है दो बटा सात गुणा जीरो। तो यहाँ पे ध्यान रखना, किसी भी संख्या को अगर हम जीरो से गुणा करते हैं तो उसका मान हमेशा जीरो ही आता है। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। साथ साथ में ये पीडीएफ फाइल में यहाँ पे लिखा भी गया है। आगे देखिए समीकरण जो आपको दिया गया अगला तीन एक्स माइनस वन बराबर चौदह में बायां पक्ष कौन सा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर दोस्तों ये आपको ये पूछ लिए कि इस समीकरण को हल करें तो यहाँ पे देखिए तीन एक्स माइनस एक बराबर चौदह आपको दिया गया है। तो यहाँ पे हो जाएगा तीन एक्स बराबर चौदह, ऐसे कैसे रहेगा, इधर जो एक माइनस का है वो उधर जाके प्लस का बन जाएगा एक, सॉरी। तो अब देखिए यहाँ पे कितना आ गया, तीन एक्स तो इधर था, इधर चौदह और एक कितने बन गए पंद्रह। अब यहाँ पे काटूंगा मैं <clears throat> तो तीन पाँच पंद्रह, एक्स का मान कितना आ गया पाँच। तो इस प्रकार से ये प्रश्न आपको हल भी करना पड़ सकता है समीकरण बेस पे अगर आता है तो। आगे देखिए यहाँ पे अगला है, वर्ग के प्रत्येक कोण का जो माप है वो कितने डिग्री का होता है। तो नब्बे डिग्री होता है। देखिए वर्ग है उसकी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती है इस प्रकार से, ठीक है। और टोटल जो कोण होता है वो कितना डिग्री का होता है, तीन सौ साठ डिग्री का होता है। तो एक जो कोण हो गया वो नब्बे डिग्री का हो गया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपको सही करना होगा। नौ की पूर्ण वर्ग संख्या क्या है। अब देखिए पूर्ण वर्ग संख्या का मतलब होता है कि उसी संख्या को उसी संख्या से गुणा करना। अगर मैं नौ को नौ से गुणा करता हूँ तो मेरा क्या आता है, इक्यासी आता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो डी है वो मेरा सही आंसर बन जाता है। आगे देखिए यहाँ पे संख्या पाँच की घन संख्या होगी। अगर आपको यहाँ पे घन पूछा जाता है किसी भी संख्या का, मान लीजिए पाँच का पूछा गया है तो उसको तीन बार गुणा कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। अगर आपको दस का पूछा जाए तो दस को आपको तीन बार गुणा कर देना है तो आपका आंसर आ जाएगा। ये कब करेंगे आप, जब आपको घन पूछा जाता है। तो पाँच पच्चीस पच्चीस और पच्चीस एक सौ पच्चीस आपका आंसर आ जाएगा इस प्रश्न में, ऑप्शन नंबर सी।
आगे देखिए यहाँ पे अंकित मूल्य है माइनस विक्रय मूल्य जो है वो क्या कहलाता है, तो इसको अपन बोलते हैं बट्टा। देखिए अंकित मूल्य मान लीजिए कि आपने दुकान में कोई एक चीज़ लेने गए और उस पर लिखा हुआ था नब्बे रुपये, नब्बे रुपये लिखा हुआ था, माइनस आपने उसके दिए कितने, पिचासी रुपये, तो आपको क्या मिल गया भाई, पाँच रुपये की छूट मिल गई, छूट मिल गई या फिर बट्टा भी इसको बोल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अंकित मूल्य में से विक्रय मूल्य अगर घटाते हैं तो जो आता है वो क्या कहलाता है हमारा, बट्टा या छूट कहलाती है, ठीक है। आगे देखिए एक पदीय बीजीय व्यंजक कौन सा है, तो यहाँ पे चार एक्स जो है सिंगुलर फॉर्म में वो हमारा एक पदीय व्यंजक बन जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे अगली जो संख्या है zero point zero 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 चार जीरो और थ्री फाइव है, इसका आपको मानक रूप बताना है। तो इसका मानक रूप देखिए, इस जीरो को मैं हटाऊंगा तो नीचे कितनी जीरो, जितना ऊपर अंक है उतने मैं जीरो लगा दूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो मेरे पास क्या आ गया, मेरे यहाँ पे छः जीरो निकल के आ जाते हैं, ठीक है। <clears throat> एक दो तीन चार पाँच छः, छः जीरो लगा लिया मैंने यहाँ पे। अब मैंने यहाँ पे क्या करना है, इसको ऊपर शिफ्ट करना है। तो पैंतीस तो ऐसा कैसे आ गया था, गुणा दस की पावर छः आ गया, ये मेरा आंसर हो जाना चाहिए, लेकिन ऐसा है ही नहीं। तो अगर मैं यहाँ पे तीन पॉइंट पाँच लिखा गया है, इसका मतलब एक जो पावर थी वो कम हो गई, तो मेरा आंसर आ गया तीन पॉइंट पाँच इंटू टेन की पावर पाँच, ठीक है। तो ये कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सी में है। आगे देखिए यहाँ पे माइनस उन्नीस बटा उनतीस गुणा उनतीस बटा माइनस उन्नीस बराबर एक जो दिया गया है, ये कौन से गुणधर्म के आधार पे है, तो दोस्तों ये प्रतिलोम गुणा गुणधर्म के आधार पे है, बस इतना ही आपको लिखना था। आगे देखिए यहाँ पे आपको समीकरण है वो हल करना पूछा जाएगा। तो साथियों समीकरण को हल करना बहुत अच्छे से समझ लेना, आपका एक कम से कम चार नंबर का प्रश्न आता है तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, अच्छे से समझ लेना। यहाँ पे देखिए आपको दिया गया है पाँच एक्स प्लस नौ बराबर आपको दिया गया है पाँच प्लस तीन एक्स। अब इसको हल करना है तो देखिए जो x की संख्याएं हैं उनको हम एक साथ लिखेंगे। तो यहाँ पे पाँच एक्स है, इधर जो तीन एक्स था वो इधर आएगा तो माइनस का बन जाएगा ये तीन एक्स, बराबर में देखिए ये पाँच ऐसे कैसे है, अब इधर जो नौ था प्लस का वो इधर जाके माइनस का नौ बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पाँच में से तीन गए तो कितने बच गए भाई, दो एक्स मेरे बच गए। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या आ गया आपका कि पाँच में से नौ तो जाएगा ही नहीं, तो नौ में से पाँच जाएगा तो कितना आ गया चार, लेकिन माइनस की संख्या नौ बड़ी थी इसलिए इसके साथ भी माइनस का लगा देना है। अब देखिए दो से काटा, दो दूनी चार, माइनस का दो आ गया, तो x का मान क्या आ गया लास्ट में, माइनस का दो। तो यहाँ पे देखेंगे माइनस का दो लास्ट में x का मान यहाँ पे आ जाता है, तो ये यहाँ पे आपको मिल भी जाएगा कैसे यहाँ पे समझाया गया है, बाकी मैंने बता दिया कैसे आप एग्जाम इसको कर पाएंगे। आगे देखिए निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक के घन के इकाई का अंक आपको ज्ञात करना है। तो इकाई का अंक ज्ञात करना है मतलब यहाँ पे ये संख्या दी गई है आपको। अब इसको घन मतलब इसका घन बनाना है। अब लास्ट में एक है तो एक को अपन तीन बार गुणा करेंगे कुल मिला के, क्योंकि घन में क्या करते हैं उसी संख्या को तीन बार गुणा करते हैं। अब एक को एक से गुणा करूंगा तो भी एक ही आएगा, फिर एक से करूंगा तो भी एक ही आएगा, भला दस बार करो चाहे बीस बार करो एक ही आएगा। तो पहली संख्या में हमारा एक आंसर आ जाता है। नेक्स्ट संख्या में देखिए सत्ताईस है, लास्ट में सात है।
तो सात को अगर मैं सात से गुणा किया तो उनचास का कितना आ गया, नौ आ गया। फिर दोबारा से मैं सात से गुणा करूँगा, सॉरी यहाँ पे नौ है, ठीक है, तो नौ सात तिरसठ मतलब तीन आ गया इकाई का अंक लास्ट में। तो यहाँ पे भी देखिए इकाई का अंक तीन आया है, तो ये आप देख सकते हैं इस प्रकार से ये किया गया है, ठीक है। आगे देखिए भारती के पास पंद्रह पेन है और मीनाक्षी के पास पैंतालीस पेन है, तो दोनों के पेनों का अनुपात है वो आपको ज्ञात करना है। तो देखिए आपने यहाँ पे क्या लिखा भाई, मीनाक्षी लिख लिया यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे दूसरी साइड में कौन सी थी आपके पास, भारती है, वो आपने लिख लिया। अब देखिए यहाँ पे भारती के पास कितने पेन हैं, पंद्रह, मीनाक्षी के पास कितने हैं, पैंतालीस, ठीक है, तो पंद्रह का पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, तो एक अनुपात तीन है जो आपका आंसर आ गया। तो यहाँ पे देखिए एक अनुपात तीन आपका आंसर आ गया। आगे देखिए यहाँ पे सत्य असत्य बताने हैं, तो ये आप खुद से देख लेना एक बार। यहाँ पे देखिए रिक्त स्थानों की पूर्ति की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए आयत का प्रत्येक कोण है वो क्या कहलाता है, तो आयत का जो प्रत्येक कोण होता है वो समकोण कहलाता है। देखिए इस प्रकार से आयत बनाते हैं और अपन परिभाषा भी अपन ने याद कर रखी है कि आयत का, आयत की आमने सामने की, ठीक है, आयत की आमने सामने की जो भुजाएं होती है वो बराबर होती है और प्रत्येक कोण है वो 90 डिग्री का या फिर समकोण है वो होता है, ठीक है, ये आपने याद कर रखा है, तो बस यहाँ पे भी आपको यही छापना है। अब देखिए उत्तल बहुभुज के विकर्णों का कोई भी भाग बहिर्भाग या अंतर्भाग में नहीं होता है, तो बहिर्भाग में नहीं होता है। पंचभुज के सभी अंतःकोणों का योगफल क्या होता है, तो यहाँ पे होगा 540 डिग्री का। समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को क्या करते हैं, समद्विभाजित करते हैं, तो यहाँ पे आपको समद्विभाजित लिखना है। अब देखिए यहाँ पे मिलान करना है ए और बी को, तो देखिए मिलान कैसे करेंगे, माइनस पी फोर पी गुणा सात आ रहा है, इसका मतलब सात को चार से गुणा किया तो कितना आ गया, सात चौक अट्ठाईस। अब अट्ठाईस पी आर आपका, अट्ठाईस पी आर देखिए यहाँ पे लिखा गया है, तो इस प्रकार से आपने इसको कनेक्ट कर लिया है। ऐसे ही अगला है आठ दूनी सोलह, सोलह इसमें है, जो गुणा में आ रहा है वही आपका आंसर बन जाता है, ठीक है। आगे देखेंगे यहाँ पे अच्छी प्रकार से फेंटी हुई बावन पत्तों की एक गड्डी में से एक पत्ता यादृच्छिक रूप से निकाला जाता है, तो ज्ञात करना है आपको। देखिए एक काला बादशाह प्राप्त करने की प्रायिकता क्या होगी, तो देखिए एक काला बादशाह की बात बोली गई है। ताश की गड्डी में दो काले रंग होते हैं, दो लाल रंग होते हैं, तो दो संभावनाएं बनेंगी किसमें से, बावन में से, तो एक और यहाँ पे छब्बीस काटा तो, तो एक बटा छब्बीस इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। लाल रंग का पत्ता प्राप्त करने की प्रायिकता, अब देखिए लाल रंग का बोला है यहाँ पे, ठीक है, तो देखिए लाल रंग के तेरह पत्ते तो हो गए हमारे ईंट के, और तेरह ही किसके हो गए हमारे पान के, तो तेरह तेरह कितना हो गए पूरे छब्बीस, और टोटल होते हैं मेरे पास बावन, तो छब्बीस से कम छब्बीस, छब्बीस दूना बावन, एक बटा दो जो संभावना है वो मेरी यहाँ पे बन गई है। इक्का प्राप्त करने की प्रायिकता, अब टोटल जो इक्के हैं सब में एक एक इक्का होगा तो टोटल एक के चार हो गए और वैसे टोटल होते हैं बावन, तो ये एक से काटा और यहाँ पे तेरह आपका आ गया। तो इस प्रकार से ये मेरा आंसर आ जाता है। लाल रंग की बेगम प्राप्त करने की प्रायिकता। अब देखिए लाल रंग की बेगम, अब लाल रंग में दो हो गए बेगम के, दो बटा यहाँ पे आपको क्या करना है, दो बटा बावन, तो वही एक और यहाँ पे छब्बीस आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अभाज्य गुणनखंड विधि से नौ हज़ार छः सौ चार का वर्गमूल हमें ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पे इस प्रकार से आपको अभाज्य गुणनखंड है वो करना होगा, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है पूरा का पूरा, ठीक है। ऐसे ही आपको एग्जाम में करना है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके समझ सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन कोणों का अनुपात तीन अनुपात दो है। समांतर चतुर्भुज के सभी कोणों की माप है वो हमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ पे देखिए कोण ए और कोण बी का मान पूरा कितना दिया गया है, एक सौ अस्सी डिग्री का दिया गया है। अब आसन कोण ए और बी जो वो तीन एक्स और दो एक्स आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं, तो इसका मतलब हो गया कि तीन एक्स प्लस टू एक्स बराबर मेरा एक सौ अस्सी डिग्री आ रहा है। तीन और दो कितना हो गया, पाँच एक्स बराबर एक सौ अस्सी आ गया। पाँच को मैं काटा, पाँच थी पंद्रह और पाँच थी पंद्रह, एक कोण मेरा तैंतीस डिग्री का, पाँच छः का तीस, छत्तीस डिग्री का निकल के आ गया है, ठीक है। अब यहाँ पे एक कोण छत्तीस डिग्री का निकल के आ गया है, तो बाकी के कोण आप उसमें से निकाल लेंगे माइनस करके, तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से ये निकल जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे बारह हज़ार रुपये का दो वर्ष के लिए दस परसेंट वार्षिक दर से साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर आपको ज्ञात करना है, जबकि ब्याज है वो वार्षिक संयोजित होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कर लिया। चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला होता है P bracket one plus R बटा सौ की पावर एन, ठीक है। आर यहाँ पे क्या है, दर है, ठीक है। पी क्या है यहाँ पे, मूलधन है। एन क्या है यहाँ पे, समय है, ठीक है। अब आपको पता लग गया भाई क्या क्या कहाँ पे रखना है, तो आराम से कर लेंगे। मूलधन बारह हज़ार रुपये है तो बारह हज़ार ऐसे लिखा, वन प्लस आर कितनी है दस बटे में आपने लिखो सौ, और समय कितना है दो वर्ष, तो दो वर्ष लिख लिया। अब सौ एकम सौ और ये एक सौ दस, तो यहाँ पे क्या आ गया बारह हज़ार गुणा एक सौ दस बटा सौ गुणा एक सौ दस बटा सौ। ये दो बार क्यों लिखा है, क्योंकि समय दो था ऊपर इसलिए, ठीक है। दो जीरो से यहाँ पे दो जीरो कट गई, फिर दो जीरो से यहाँ पे दो जीरो कट गई। अब ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस आ गया मेरा, और बारह यहाँ पे है और एक जीरो यहाँ पे, मतलब एक सौ बीस यहाँ पे है। इसको गुणा करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे आपका आंसर वो यहाँ पे आ गया है। अब मेरा यहाँ पे पूछा है कि अंतर बताना है। अब साधारण ब्याज भी हमें ज्ञात करना होगा, तो साधारण ब्याज जो या ऊपर का आया था वही साधारण ब्याज था यहाँ पे, या फिर आप दूसरी तरीके से निकाल सकते हैं। बारह हज़ार गुणा दो गुणा दस बटे में आपने लगाया सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गई, ठीक है।
अब यहाँ पे एक जीरो और लग गई, बारह सौ बन गए और ये चौबीस सौ, तो चौबीस सौ रुपये तो मेरा क्या आ गया, साधारण ब्याज आ गया यहाँ पे इस प्रकार से, ठीक है। तो इसमें से देखिए यहाँ पे साधारण ब्याज भी निकाल लिया है, ये रहा चौबीस सौ रुपये, और ये अपन ने ऊपर निकाला ही था चक्रवृद्धि ब्याज, तो चौबीस सौ में से पच्चीस सौ बीस में से निकालेंगे तो एक सौ बीस रुपये आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक किसान की पशुपाल पशुशाला में बीस पशुओं के लिए छः दिन का पर्याप्त भोजन है। यदि इस पशुपाला में दस पशु और आ जाए तो यह भोजन कितने दिन और चलेगा। <clears throat> तो देखिए इसको कैसे करेंगे, यहाँ पे कह रहा है कि बीस पशु है और छः दिन का खाना है इनके लिए, ठीक है। अब ये कह रहा है यदि इस पशुपाला में दस पशु और आ जाए तो अब हो गए दस, तो ये कितने दिन चलेगा, बटा एक, एक ये वैसे मेरा समीकरण बन गया। जीरो से जीरो काट दिया यहाँ पे मैंने, ठीक है, या जीरो से जीरो मत काटो आप, ऐसे रहने दो इसको। तीस का था तो छः एकम छः और छः पंजो तीस, पाँच से काटा चार, तो अब चार दिन का भोजन उनके पास बच गया। देखिए कितनी शॉर्ट तरीके में कर लिया, यहाँ पे थोड़ा बड़ा किया गया है तो एग्जाम में आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए समीकरण आपको दिया गया है, इसको हल करना है और उत्तर की जांच भी करनी है। तो समीकरण को हल करना आ ही चुका होगा आपको, ये इस प्रकार से करेंगे। तो सभी प्रश्नों के आंसर भी आपको यहाँ पे ऑलरेडी मिल जाते हैं लिखे हुए, जिससे कि आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे कि कैसे कैसे प्रश्न आपको हल करना है। ये आपके पाई चार्ट के हो गए, गुणनखंड वगैरह के हो गए, जिनको आपको करके जांच भी करनी है, ठीक है। गुणनखंड वगैरह कैसे करेंगे आप। तो साथियों आपसे ये सारे पेपर है वो ऐप पे भी मिल जाएंगे, जहाँ पे आप इनको कभी भी अपने हिसाब से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है, वहाँ से ले लेना। बाकी आपको कोई भी कमेंट है तो कमेंट कर देना भाई, ठीक है। इसके अलावा विज्ञान का, सामाजिक विज्ञान का पेपर भी जल्दी आपके लिए आ जाएगा, ठीक है। बाकी काफ़ी पेपर ऑलरेडी जो मॉडल पेपर थे वो सोल्व करा रखे हैं, वो आप देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार के प्रश्न वो आपके एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। 99% आपका जो पूरा पैटर्न है वो ऐसा ही रहेगा, तो इसको आप अच्छे से पढ़ लेना। मिलते हैं अगले पेपर के साथ, धन्यवाद।